दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप कहीं पर भी Electrical maintenance का वर्क करने जाते हैं तो जिस प्रकार से हम यहाँ पर आए हैं तो देखिए यहाँ पर जो mcb है वो पूरी तरह से जल गई है, ख़राब हो गई है। और इसका जलने का मेन कारण है कि जो mcb है उस पर ओवरलोड हुआ और जो इस पर आउटपुट वाला वायर था उसमें थोड़ा सा लूज़ कनेक्शन था, जिसके कारण से ये mcb है वो जल गई है। तो आपको इसको रिप्लेस करना है और रिप्लेस करने के पहले आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, आपको जो mcb replace करनी है वहीं आपको ऑफ़ रखनी है, बाकी जो mcb है आप उसको ऑफ़ नहीं कर सकते, क्योंकि ये जो काम कर रहे हैं वहाँ पर बहुत सारी जगह सप्लाई जा रही है, तो आप सब जगह की सप्लाई को ऑफ़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर कोई भी कंप्यूटर पर भी काम कर रहा होगा, कोई इम्पोर्टेंट काम भी चल रहे हैं, तो आप इसको ऑफ़ नहीं कर सकते। जो mcb पर आप काम कर रहे हैं उसको ऑफ़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो आउटपुट वाला वायर था सबसे पहले आप वो निकाल देंगे और इसके बाद आप जो mcb है उसका स्क्रू को खोलेंगे। तो एक चीज़ आपको बता दें कि जो mcb है इसमें फेस लिंक डली हुई है, जो मेटल की फेस लिंक होती है वो डली हुई है। तो क्या होगा, जब तक हम फेस लिंक को बाहर नहीं निकालेंगे तो जो mcb है वो हम उसको बाहर नहीं निकाल सकते। तो इसीलिए आपको जो चारों mcb है उसको ऑफ, वो ऑफ हो जाएंगी जब आप फेस लिंक को निकालेंगे। इसके बाद जो आपकी और mcb लगी हुई है उसको आप नहीं बंद करेंगे, ऑफ नहीं करेंगे। सिर्फ यही जो mcb है, चार mcb लगी हुई है जिस जगह पर हमारी mcb ख़राब हुई है, तो आप सिर्फ उसको ऑफ करेंगे। तो आपको सभी स्क्रू को लूज़ कर लेना है जो कि फेस लिंक जहाँ पर कनेक्ट है, और उसके बाद आप जो फेस लिंक है उसको प्लायर से पकड़ेंगे और वहाँ से उसको निकाल लेंगे। तो देखिए ये जो वायर है वो कनेक्ट है। तो सबसे पहले आपको जो वायर है फेस वाला, जो इसका इनपुट है, उसको प्लास से पकड़ के साइड में कर देना है। इसमें यहाँ पर फेस आ रहा है और उसके बाद आप जो जो उसकी फेस लिंक है उसको निकाल लेंगे। तो देखिए ये जो फेस लिंक थी ये लगी हुई थी, तो आपको ये निकाल लेना है और उसके बाद mcb को आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो देखिए इस प्रकार से जो mcb है वो जल गई थी और बगल वाली mcb है वो भी थोड़ी सी हीट हो गई है, लेकिन वो सही है, काम चलेगा। तो अब आपको इसको रिप्लेस करना है, तो इसका जो ये जो पिन है उसको पीछे की साइड खींच लेंगे और इसका जो चैनल है उसमें आप इसको फंसाएंगे और जो पिन है उसको आप प्रेस कर देंगे तो वहाँ पर जो mcb है आपकी वहाँ पर सेट हो जाएगी जहाँ पर सेट थी। तो इसके बाद आपको क्या करना है कि जो फेस लिंक है उसको कनेक्ट करना है। तो देखिए जो हमारा फेस वायर है वो अभी बाहर निकला है, तो हम हाथ से फेस लिंक को पकड़ के उसको टाइट कर सकते हैं। याद रखें आपको जो फेस लिंक है उसको जो आपका फेस है उससे दूर रहना है। देखने हमने इसका इंसुलेशन पर पकड़ा हुआ है, आपको इसके इंसुलेशन को ही टच करना है, बाकी जो आप उसका कंडक्टर है फेस का उसको टच नहीं करना है। और ये पूरी तरह से जहाँ पर आपकी फेस सप्लाई है तो उससे भी आपको सेफ रखना है। तो देखिए यहाँ पर इस mcb को आपने जो फेस है इसको आप कनेक्ट करना है। यहाँ पर टेस्ट लैम्प हमने कनेक्ट कर दी है। अब आपको ये जो फेस वायर है इसको उसमें mcb में कनेक्ट करना है, जिससे जो सारी mcb है उसमें इनपुट सप्लाई आ जाए। तो हमने देखिए इंसुलेशन पर टच किया हुआ है हाथ से, हमने इसको जो कंडक्टर है उससे दूर रखना है अपने आप को। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर टाइट कर देना है। तो देखिए टाइट आपको बिल्कुल प्रॉपर करना है, इसको बिल्कुल भी लूज़ नहीं रखना है, क्योंकि अभी जो mcb ख़राब हुई है वो लूज़ कनेक्शन की वजह से ही ख़राब हुई है। तो आपको कोई भी स्क्रू है उसको लूज़ नहीं रखना है, आपको सारे स्क्रू हैं उसको अच्छे से टाइट रखना है। और उसके बाद ये जो आउटपुट वाला हमारा वायर है तो इसको ये हीट हो गया है पूरी तरह से, तो उतना हम पीस उसका काट देंगे और उसके बाद इसको छीलेंगे। तो छीलने के बाद यहाँ पर उसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे और साफ़ करने के बाद आप क्या करेंगे, जो वायर है उसको थोड़ा सा आप डबल करेंगे, इसको मोड़ के डबल कर लेंगे, जिससे उसका कंडक्टर है वो ज़्यादा हो जाएगा। और ज़्यादा हो जाएगा तो क्या होगा कि आप उसको अच्छे से टाइट कर पाएंगे। तो देखिए हमने इसको डबल कर लिया है और डबल करने के बाद जो हमारा mcb है उसका स्क्रू को पहले खोलेंगे और उसके अंदर वायर को अच्छे से फिक्स करेंगे और उसके बाद आपको इसको अच्छे से टाइट करना है। देखिए टाइट आपको प्रॉपर करना है, मैं बार बार बोलता हूँ कि इलेक्ट्रिकल में आप कोई भी कनेक्शन को लूज़ नहीं रख सकते हैं। तो इस प्रकार से हमने इसको अच्छे से टाइट कर दिया है और ये mcb है, हमने इसको ऑन कर दिया है। अब ये सप्लाई चालू हो गई है। तो इस प्रकार से आपको इसको काम करना होता है।